हे गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। मैं हूं आपका भाई संजीत और आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल Jbk Technical. आज हम बात करने वाले हैं Unknown Number को ब्लैक लिस्ट में किस तरह से हम लोग डाल सकते हैं। अगर आपके पास Unknown Number से कॉल आता है, बराबर आपको हमेशा परेशान करता है Unknown Number से कॉल करके, तो आप लोग किस तरह से Unknown Number को ब्लैक लिस्ट में डाल सकते हैं। आपका जितना नंबर जैसे कि सेव रहेगा वो सिर्फ सेव नंबर से आपका कॉल आएगा। अगर नो नंबर से private number से कॉल आता है तो वो आपका नहीं आएगा, ठीक है। तो आज मैं इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं कि Unknown Number को हमेशा के लिए अपने फ़ोन में ब्लैक लिस्ट में कैसे ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास Unknown Number से कॉल करता है उधर से, तो आपका जो कॉल हिस्ट्री में आएगा, यहाँ पे जो कॉल हिस्ट्री में आपका दिखाई देगा वो सिर्फ आपको मिस कॉल दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि मैं ये सबसे जैसे कि बात किया हूँ, तो यहाँ पे मुझे क्या करना है ना, जैसे कि मैं वो Unknown Number को यहाँ पे सेव कर, Unknown Number को यहाँ पे करूँगा तो वो उसका सिर्फ नंबर यहाँ पे मिस कॉल में दिखाई देगा, ठीक है। तो आज मैं इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ कि Unknown Number को हम लोग हमेशा के लिए ब्लैक लिस्ट में कैसे डाल सकते हैं। अगर आपको भी डालना है तो हमारे इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक, लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए जानते हैं कि नौ नंबर को हम लोग कैसे ब्लैक लिस्ट में डाल सकते हैं। तो Unknown Number को ब्लैक लिस्ट में डालने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले प्ले स्टोर को आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन सर्च करना है, कॉल्स ब्लैक लिस्ट, ठीक है। कॉल ब्लैक लिस्ट आपको सर्च करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये रेड कलर का ऐप यहाँ पे खुल के आ रहा है। इस ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये मेरा इंस्टॉल है। मुझे यहाँ पे क्या करना है, ओपन कर लेना है। अगर ये एप्लीकेशन आप नहीं डाउनलोड कर पा रहे हैं तो मैं ये एप्लीकेशन अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। लेकिन सबसे पहले आपको क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ओपन का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो ओपन के ऊपर आपको टच कर देना है। ओपन के ऊपर टच करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ब्लैक लिस्ट, ब्लैक लिस्ट का ऑप्शन आ रहा है और ऊपर में थ्री डॉट का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे थ्री लाइन का ऑप्शन आ रहा है, तो इसके ऊपर आपको टच कर लेना है, ठीक है। टच करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऊपर में, यहाँ पे सबसे ऊपर में आप लोग देख सकते हैं ब्लैक लिस्ट का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ब्लैक लिस्ट के ऊपर आपको टच कर देना है, ठीक है। ब्लैक लिस्ट के ऊपर आपको टच करना है। यहाँ पे कोई ऑप्शन आपका खुल के नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से ये आपका ब्लैक लिस्ट नहीं ऐड हो पा रहा है। तो मैं आपको इसी ऐप के माध्यम से बताऊंगा कि आपका ब्लैक लिस्ट Unknown Number कहाँ से ब्लैक लिस्ट में डलाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इधर राइट साइड पे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन आएगा। थ्री डॉट के ऊपर आपको टच कर देना है। थ्री डॉट के ऊपर टच करने के बाद यहाँ पे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, तो सेटिंग के ऊपर आपको टच कर लेना है, ठीक है। सेटिंग के ऊपर टच करना है। उसके बाद यहाँ पे ब्लॉकिंग का ऑप्शन बता रहा है, ठीक है।
जैसे कि आपका नंबर ब्लैक लिस्ट में अगर आपको नौ नंबर को डालना है और Unknown Number को ब्लैक लिस्ट में डालना है तो यहाँ पे ऊपर में आपको ब्लॉक पे आपको टच कर लेना है, ठीक है, जो कि ब्लॉकिंग यहाँ पे लिख के आ रहा है, ठीक है, इसके ऊपर आपको टच कर लेना है। यहाँ पे टच करना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप, जैसे कि आपका जो कॉल आ रहा है उसको तो ब्लैक लिस्ट में नहीं डालना है ना, तो उसको मुझे नहीं डालना है। यहाँ पे क्या करना है, जैसे कि नीचे में ऑल कॉल्स आ रहा है, इसके ऊपर भी आपको टच नहीं करना है, क्योंकि अगर ऑल कॉल्स के ऊपर अगर आप टच कर देते हैं तो आपका जितना सेव नंबर है ना, वो सेव नंबर से भी आपके पास कॉल नहीं आएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, private number और यहाँ, यहाँ पे Unknown Number को ब्लैक लिस्ट में डालना है। तो यहाँ पे टिक लगा लेना है। टिक लगाने के बाद private number को टिक लगाना है, Unknown Number को टिक लगाना है, ठीक है। यहाँ पे Unknown Number को टिक लगाना है, private number को टिक लगाना है। उसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है, बैक कर देना है, ठीक है। बैक करने के बाद अगर आपके पास कोई बंदा अगर आपके पास नया सिम से अगर कॉल करता है, अगर उसका नंबर आपके पास सेव नहीं है तो आपका यहाँ पे जो कॉल, कॉल हिस्ट्री है ना, यहाँ पे सिर्फ उसका मिस कॉल दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ उसका मिस कॉल दिखाई देगा, तो आप इधर से रिटर्न कॉल, कॉल कर सकते हैं आप कि भाई आप कौन बोल रहे हो, लेकिन उधर से वो बंदा आपके पास कॉल नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो हमारे इस वीडियो से आप लोगों को कुछ नॉलेज मिला हो तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो Please Like Share ज़रूर से ज़रूर कर दें। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।